आप लोगों को तो पता ही होगा, पराठे तो बहुत तरीके से बनते हैं, मगर नमकीन वाले पराठे अगर मेरे इस तरीके से आप बनाएंगे तो बच्चे आपके लंच में लंच सफ़ा चट कर जाएंगे। आपको खुद पसंद आने वाला है ये नमकीन वाले पराठे। तो करना कुछ नहीं है, बस यहाँ पर मूली को धुलकर ले लेना है, इसके ऊपर और नीचे के भाग को काट कर अलग कर देना है। इसमें देखिए थोड़ा बहुत रेसे हैं, तो रेसे को सबसे पहले हम साफ़ कर लेंगे, क्योंकि रेसे बहुत डिस्टर्ब करते हैं। हल्का फुल्का इधर उधर मार लिए आलू वाले छिलनी से या फिर चाकू की सहायता से इसके रेसे ख़त्म कर देते हैं, निकाल लेते हैं। इस तरह से हम सारे मूली के रेसे को निकाल देंगे। अब यहाँ पर हम लेंगे बारीक वाला कद्दूकस। बारीक वाला इसलिए लेंगे, ये बहुत सॉफ्ट होगा, और बड़ा वाला अगर लेंगे तो थोड़ा भरने में थोड़ा प्रॉब्लम होगा, इसलिए बारीक वाले कद्दूकस का ही इस्तेमाल करें तो ज़्यादा बेहतर होगा। तो एक एक करके इस तरह से सारे कद्दूकस हमें मूली को कर लेना है। ये देखिए बारीक वाले कद्दूकस हमारा मूली हो चुका है। इस तरह से मैंने सब कद्दूकस कर लिया। अब यहाँ पर हम डालेंगे दो चुटकी नमक। ऐसे अच्छी तरह से पता मिक्स कर लेंगे। आप लोग को तो पता है कि मूली में कितना ढेर सारा पानी होता है। बस इसे छोड़ देना है दस मिनट के लिए। अब दस मिनट हो चुके हैं। नम, नमक डालने से मूली हमारा नरम हो चुका है और ये देखिए पानी निकाल देंगे, यानी कि इसे हम दबाकर इसे मूली से पानी को हमें अलग कर देना है। इसे अच्छी तरह से दबाएं ताकि इसमें मूली में नमी न रहे, नहीं तो हमारे आटे गीले हो जाएंगे, फिर हम पराठे कैसे बनाएंगे, नहीं बन पाएगा ना। बस इसलिए मूली को पानी से अलग कर देना है। पानी सब निचोड़ दीजिए अच्छी तरह, ताकि नमी एकदम बिल्कुल ख़त्म हो जाए। अच्छे से पूरे प्रेशर के साथ दबाइए और इस तरह से देखिए मूली का अच्छा तैयार हो चुका है हमारा। और इस पानी को आप आटा गूँथने में भी इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर फेंक दीजिए, मैंने तो फ़िलहाल फेंक दिया है। तो यह हमारा कद्दूकस मूली तैयार है। अब एक खुलनी लेना है, खुलनी, और इसमें हम एक अदरक का टुकड़ा बारीक काट के डाल देते हैं। थोड़े मोटे आकार में रहेगा तो भी चलेगा, क्योंकि इसे हमें कूटना है। अब यहाँ डालेंगे दो हरी मिर्च, इसको थोड़ा मोटे मोटे आकार में काट कर डाल दे रही हूँ। अब यहाँ इस्तेमाल करेंगे हम आधा चम्मच जीरा। इसे हम अच्छी तरह से कूट लेना है, अच्छी तरह से इसे हम सब कूट लेंगे, अदरक, मिर्च और जीरे को। अब यहाँ पर हम इस मूली में हम डाल देंगे जो हमने मूली निचोड़ कर रखा था। थोड़ा सा हम डाल देंगे इसमें कश्मीरी लाल मिर्च, एक चौथाई डाल देंगे गरम मसाला और एक चम्मच डालेंगे हम भरकर चाट मसाला। नमक डालेंगे दो से तीन चुटकी, क्योंकि चाट मसाला में काला नमक होता ही है। धनिया की पत्ती भी डाल देते हैं। अब हम डालेंगे यहाँ पर नमकीन। तो मैंने यहाँ साधारण बेसन का नमकीन नमकीन इस्तेमाल किया है। आप यहाँ पर भुजिया नमकीन आप या फिर किसी भी नमकीन का इस्तेमाल कर सकते हैं, आपको जो पसंद हो।
मगर बेसन वाले नमकीन होंगे तो ज़्यादा बेहतर होंगे, या फिर सेव वाले नमकीन जो तीखा और चटपटा सा होता है। अब इन सब नमकीन को हमें अच्छी तरह से मिला लेना है। अब थोड़ा बहुत जो मूली में नमी होगा वो नमकीन सोख लेगा। इससे क्या हमारे पराठे एकदम आसानी से मिल जाएंगे, थोड़ा भी परेशानी नहीं होगा। अच्छी तरह से इन सबको मैंने मिक्स कर लिया है। अब गूँथा हुआ आटा लेंगे, जैसे कि नॉर्मल हम आटा गूँथते हैं, उसकी एक लोई हम तैयार करेंगे। और लोई में दरारें बिल्कुल भी ना हो। ये देखिए हमारा लोई तैयार है। अब इसके हमें बनानी है कटोरी, यानी कि छोटा सा बाउल बना देते हैं। जिस तरह हम दाल पूड़ी भरते हैं ना, पराठा भरते हैं, बस उसी तरह हमें इसमें स्टफिंग्स को भरना है। मूली और नमकीन के मिश्रण को इसमें भर देते हैं। इस हल्के हाथों से मैंने ऊपर से दबाया, इसे हम राउंड कर देंगे। अब इसका मुंह हम बंद कर देंगे ताकि हमारे मूली के पराठे निकले ना। और हल्के हाथों से इसे हमें प्रेस कर देना है, इसे हमें दबाते रहना है। ये देखिए चिपटा हम कर देंगे। अब सूखा आटा डालेंगे हम चकले पर। अब यहाँ परथन लगा देंगे और दोनों हाथों से हम इसे दबाते हुए बड़ा करेंगे। लोई हमारी चिपटी थोड़ी सी बड़ी हो गई है। अब इसे हम हल्के हाथों से बेलन से बेल कर बड़ा कर देंगे। और ये पराठे ज़्यादा पतले नहीं होने चाहिए, थोड़ा मोटा ही रखें, तभी टेस्टी बनेंगे और सॉफ्ट बनेंगे। ये हमारा पराठा बनकर तैयार हो चुका है। अब ये देखिए परफेक्ट पराठा। अब ये जाएगा सीधा गरम तवे पर। फ्लेम मैंने स्लो रख दिया है, तेल तवा हमारा गर्म है। अब इसे दो से तीन मिनट के बाद पलट देते हैं स्लो फ्लेम पर ही, और दूसरी तरफ पकने देते हैं। यहाँ हम घी का इस्तेमाल करेंगे, आप तेल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन घी का इस्तेमाल करने से क्या ना हमारे पराठे ना देर लंबे टाइम तक बहुत ही सॉफ्ट रहेंगे। तेल वाला उतना सॉफ्ट नहीं रहता, घी वाला ज़्यादा सॉफ्ट होता है। तो इस तरह से हम दोनों तरफ घी लगा देंगे। इसे मैं हल्के हाथों से दबा दे रही हूँ। स्लो फ्लेम पर देखिए हल्का ब्राउन कलर का हमारा पट पराठा बनकर तैयार हो चुका है। अब इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। पराठा नमकीन वाले पराठे बनकर तैयार है। ये सीधा तवे पर से जाने वाला है थाली में। एक गर्मा गर्म जब पराठे खाएंगे ना, वाह बहुत मज़ा आएगा। तो इन पराठों को मैं मिक्स अचार के साथ खाने जा रही हूँ, तो मैं इसे दिखाती हूँ। ये हमारे पराठे बनकर तैयार हैं, इन्हें हमें तोड़ते हैं। ये देखिए हमारे नमकीन और मूली के पराठे बिल्कुल बनकर तैयार हैं। इसे हमें फोल्ड करते हैं, अचार थोड़ा सा लब मिलाते हैं और इसको चुपचाप खा लेते हैं। तो है ना बनाना बहुत ही आसान मूली और नमकीन के पराठे। तो झट से बनाइए। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब।